हलो दोस्तो, आज इस वीडियो में समझते हैं कि ब्लॉकेट वोर्ड का इंग्लिश मीनिंग हिंदी मतलब और इसे सेंटेंस में कैसे यूज़ कर सकते हैं इसका इंग्लिश मीनिंग है एन आक्ट और मीनस अफ सीलिंग अफ ए प्लेस तो प्रिवेंट गूर्ड और इंट्रिंग और लिविंग इसका हिंदी मतलब है नाका बंदी या नाका बंदी करना इसको उधारन में अभी समझते हैं यानि उन्होंने पंड डूबियों का प्रयोग करके नाका बंदी को तोरने का प्रयास किया दूसरा सेंटेंस से ता बंदी के साथ आतंगी हत कड़े भी है इसी के साथ मिलते हैं एक नई वीडियो में ऐसे ही चैनल के साथ जुड़े रहे हर दिन नई नेवर्ट सीखते रहे है चैनल को लाइक, शेर, सब्सक्राइब कीजिए, धन्यों